आज 29 साल पूरे हो गए अयोध्या में हुए बाबरी विध्वंस कांड के। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे की वो तारीख जब बाबरी मस्जिद गिराई गई थी। आज हम आपको 6 दिसंबर अयोध्या बाबरी विध्वंस कांड से जुड़े छह ऐसे तथ्य बताएँगे जिसने भारतीय राजनीति की दिशा और दशा दोनों बदल दी। इस कहानी को जानने के लिए हमें इतिहास के उन पन्नों को पलटना होगा जहाँ मस्जिद के नींव पड़ने का ज़िक्र है, यानी सोलहवीं शताब्दी। तो चलिए जानते हैं। पहला तथ्य 1528 से 1530 में बनी मस्जिद पर लगे शिलालेख और सरकारी दस्तावेजों के मुताबिक यह मस्जिद हमलावर मुगल बादशाह Babar के आदेश पर उसके गवर्नर Meer Baqi ने बनवाई थी। दूसरा तथ्य, Nirmohi Akhada के महंत रघुवर दास ने चबूतरे को राम जन्म स्थान बताते हुए भारत सरकार और मोहम्मद असगर के खिलाफ सिविल कोर्ट में पहला मुकदमा 29 जनवरी 1885 को दायर किया था। मुकदमे में 17 गुणे इक्कीस फीट लंबे चौड़े चबूतरे को जन्म स्थान बताया गया और वहीं पर मंदिर बनाने की अनुमति मांगी गई ताकि पुजारी और भगवान दोनों धूप, सर्दी और बारिश से निजात पाएँ। लेकिन इस मामले की सुनवाई करते हुए जज पंडित हरकिशन ने यह कहते हुए Nirmohi Akhada के महंत को चबूतरे पर मंदिर बनाने की अनुमति देने से इनकार कर दिया कि ऐसा करना भविष्य में हिंदुओं और मुसलमानों के बीच दंगों की बुनियाद डालना होगा। इस तरह मस्जिद के बाहरी परिसर में मंदिर बनाने का पहला मुकदमा Nirmohi Akhada साल भर में ही हार गया। तीसरा तथ्य, Nirmohi Akhada ने इसके बावजूद अवध के जुडिशियल कमिश्नर डब्ल्यू यंग की अदालत में दूसरी अपील की। जुडिशियल कमिश्नर यंग ने 1 नवंबर 1886 को अपने जजमेंट में लिखा,
कि अत्याचारी Babar ने साढ़े तीन सौ साल पहले जानबूझकर ऐसे पवित्र स्थान पर मस्जिद बनाई जिसे हिंदू रामचंद्र का जन्म स्थान मानते हैं। इस समय हिंदुओं को वहां जाने का सीमित अधिकार मिला है और वे सीता रसोई और रामचंद्र की जन्मभूमि पर मंदिर बनाकर अपना दायरा बढ़ाना चाहते हैं।
चौथा सच, 1936 में मुसलमानों के दो समुदायों शिया और सुन्नी के बीच इस बात पर कानूनी विवाद उठ गया कि मस्जिद किसकी है। वक्फ कमिश्नर ने इस पर जांच बैठाई। मस्जिद के मुतल्वी यानी मैनेजर मोहम्मद जकी का दावा था कि Meer Baqi शिया थे, इसलिए यह शिया मस्जिद हुई। पांचवी हकीकत, 16 जनवरी 1950 को गोपाल सिंह विशारद ने सिविल जज की अदालत में सरकार, जहूर अहमद और अन्य मुसलमानों के खिलाफ मुकदमा दायर कर कहा कि जन्मभूमि पर स्थापित श्री भगवान राम और अन्य मूर्तियों को हटाया न जाए और उन्हें दर्शन और पूजा के लिए जाने से रोका न जाए। सिविल जज ने उसी दिन यह स्थगनादेश जारी कर दिया, जिसे बाद में मामूली संशोधनों के साथ जिला जज और हाई कोर्ट ने भी अनुमोदित कर दिया।
छठवीं बात, दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में फिर कार सेवकों का ऐलान हुआ। कल्याण सरकार और विश्व हिंदू परिषद नेताओं ने सुप्रीम कोर्ट में वादा किया कि सांकेतिक कार सेवा में मस्जिद को क्षति नहीं होगी। कल्याण सिंह ने पुलिस को बल प्रयोग न करने की हिदायत दी। कल्याण सिंह ने स्थानीय प्रशासन को केंद्रीय बलों की सहायता भी नहीं लेने दी। उसके बाद 6 दिसंबर को जो हुआ वह इतिहास में दर्ज हो चुका है। आडवाणी, जोशी, सिंघल जैसे शीर्ष नेताओं ने सुप्रीम कोर्ट के ऑब्जर्वर जिला जज तेजशंकर और पुलिस प्रशासन की मौजूदगी में लाखों कार सेवकों के साथ मस्जिद की एक एक ईंट उखाड़ दी। मलबे के ऊपर एक स्थायी मंदिर बना दिया। लंबी सुनवाई, गवाही और दस्तावेजी सबूतों के बाद 30 सितंबर 2010 को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जजमेंट दिया। तमाम परिस्थितियों, साक्ष्यों के आधार पर तीनों जजों ने यह माना कि भगवान रामचंद्र का जन्म मस्जिद के बीच वाले गुंबद वाली जमीन पर हुआ होगा, लेकिन जमीन पर मालिकाना हक के बारे में किसी के पास पुख्ता सबूत नहीं थे। इसलिए हाईकोर्ट ने दो एक बहुमत से विवादित क्षेत्र को Sunni Waqf Board, Nirmohi Akhada और रामलला के बीच तीन हिस्सों में बांटने का आदेश दिया। फिर तारीख आती है 9 मई 2011 की। सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या जमीन विवाद में हाई कोर्ट के फैसले पर रोक लगा दी, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने 9 नवंबर 2019 को दो दशमलव सतहत्तर एकड़ की पूरी विवादित जमीन राम जन्मभूमि न्यास को देने का आदेश दिया और निर्मोही अखाड़े का दावा खारिज करते हुए तीसरे पक्ष Sunni Waqf Board को अयोध्या में पांच एकड़ की वैकल्पिक जमीन देने का फैसला सुनाया। आपको बता दें कि आज उसी जमीन पर एक भव्य Ram Mandir का निर्माण हो रहा है, जिसका शिलान्यास 5 अगस्त 2020 को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था।